अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल JK STUDY MATERIALS में। jkbose के जितने भी 12th class के स्टूडेंट्स हैं, जैसा कि कल आपको फिजिक्स का पेपर है, अब यहाँ पर आपको कुछ ही टाइम बचा हुआ है, कुछ ही घंटों की बात है। तो लास्ट टिप्स और ट्रिक्स आपके लिए क्या रहेंगी, कौन से यूनिट्स को आप दोबारा अच्छे तरीके से रिवाइज करो ताकि आप अच्छे तरीके से पास हो सको। तो अगर पेपर पैटर्न की बात करें, आप ऑलरेडी जानते होंगे सेक्शन ए आपको 10 एम सी क्यूज आएंगे, हर कोई 1 मार्क्स को टोटल 10 मार्क्स बनेंगे। सेक्शन बी आपको 9 वेरी शॉर्ट क्वेश्चन होंगे, 2 मार्क्स ईच, टोटल 18 मार्क्स बनेंगे। सेक्शन सी आपको 9 शॉर्ट क्वेश्चन होंगे, 3 मार्क्स ईच, टोटल 27 मार्क्स बनेंगे। सेक्शन डी 3 लॉन्ग क्वेश्चन होंगे, 5 मार्क्स ईच, 15 मार्क्स आपको बनेंगे। एक इंपॉर्टेंट बात आपको बताने जा रहा हूँ, देखो जब भी कोई पेपर टफ होता है टेंशन मत लिया करो। टफ पेपर को देख के टेंशन कभी भी मत लिया करो। जितना पेपर टफ होता है उतनी उसकी मार्किंग नॉर्मल होती है। क्योंकि प्रीवियस ईयर की बात है, प्रीवियस ईयर जब फिजिक्स का पेपर हुआ 12th class के स्टूडेंट्स का, ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट्स रो रहे थे कि हमारा पेपर इतना टफ आया, हमें यहाँ पर अब यहाँ पर कौन पास करेगा, इतना मुश्किल पेपर आया। आप अगर प्रीवियस ईयर के मेरे वीडियो भी देखोगे, जब पेपर हुआ तो उसके बाद के कि कितना यहाँ पर स्टूडेंट्स जो है उनकी कमेंट्स कैसे आ रही थी, कितना वो रो रहे थे कि उनका पेपर कितना ख़राब हुआ था। अगर हम फिर रिजल्ट की बात करें, फिर जब रिजल्ट आया सबसे बेस्ट रिजल्ट फिजिक्स का था। बाकी किसी सब्जेक्ट में 70% पास थे, 75% पास थे, 60% पास थे, फिजिक्स में 82% पास थे। एज़ कम्पेयर टू बाकी सब्जेक्ट्स फिजिक्स का जो रिजल्ट था वो अच्छा था। इसलिए जब आपका पेपर टफ आए तो उतनी ही नॉर्मल मार्किंग होती है, उसकी टेंशन मत लिया करो। अब अगर हम बात करें, आपने जो ये चैप्टर्स हैं ज़्यादा मार्क्स वाले, इनके जो ये वाले चैप्टर्स हैं, इन चैप्टर्स की अगर आप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर फोकस करोगे, अभी रिवाइज करोगे, या इनकी Derivations पर आप फोकस करोगे, इनके फार्मूलेज पर थोड़ा बहुत फोकस करोगे, ये आपके लिए बेस्ट रहेगा। अब देखो ऑप्टिक्स में कौन कौन सा टॉपिक आपको इंपॉर्टेंट लग रहा है, या फिर जो बार बार एग्जाम में भी आ रहा है, जो जो टॉपिक्स हैं आपके गिने चुने इंपॉर्टेंट। आप अगर इन यूनिट्स को, ये आपके 5 यूनिट्स बनते हैं, अगर आप इन 5 यूनिट्स को अच्छे तरीके से फोकस करोगे, इन पर अच्छे तरीके से प्रिपेयर करोगे, जो भी आपको टाइम बचा है, जो जो इनके इंपॉर्टेंट है, आपको 47 मार्क्स बनेंगे। देखो 70 मार्क्स का पेपर है, 25 आपके पास मार्क्स हैं, बट यहाँ से आपको इन्हीं यू-, 5 यूनिट से 47 मार्क्स बनेंगे। अगर आप इसमें से कोई भी 9 मार्क्स वाला स्किप भी करना चाहते हैं, या ये या ये, वो भी आप कर सकते हैं। अगर आपको सिर्फ 4 यूनिट पढ़ने हैं, कोई 4, समझो आपने ये 4 पढ़ने, ये पाँचवा जो है वो स्किप कर दिया, तब भी आपको 38 मार्क्स यहाँ से बनेंगे। तो टेंशन मत लो, बस आपको जहाँ पर जो यूनिट्स दिए हुए हैं, जो ज़्यादा मार्क्स वाले हैं, इनके जो इंपॉर्टेंट Derivations हैं, देखो मैंने टेलीग्राम पेज पे भी व्हाट्सएप पर भी Derivations पूरी भेजी हैं चैप्टर वाइज। तो आपको जो यहाँ पर जैसे ऑप्टिक्स है, ऑप्टिक्स की Derivations को देखो, उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको जो लग रहे हैं उनको देखो। ज़्यादा टाइम तो है नहीं आपके पास, बस गिने चुने जो यूनिट्स हैं इनको अच्छे तरीके से देखो, एक बार रिवाइज करो। जिन यूनिट्स ने अच्छे तरीके से पूरा सिलेबस कवर किया है वो भी इन्हीं यूनिट्स को दोबारा से रिवाइज ज़रूर करें, क्योंकि यहाँ से आपको 47 मार्क्स बनेंगे। अगर और टाइम मिले बाकी भी रिवाइज कर देना। एंड जिन स्टूडेंट्स ने थोड़ा थोड़ा पढ़ा है तो दोबारा से इनको कोशिश करो ताकि आपके ये वाले यूनिट्स थोड़ा बहुत भी हो सकें और आप पास हो सकें। इनके जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, Derivations हैं, फार्मूलेज हैं, इन पे थोड़ा फोकस रखना। मुझे लगा था मैं मॉर्निंग को कोई वीडियो बनाऊंगा आपके लिए ताकि पूरा दिन आपको मिले और उस हिसाब से थोड़ा बहुत आप उन चीज़ों को चेक कर सकें, बट हेल्थ इशू की वजह से वो वीडियो नहीं बना सका। फिर भी मैंने कोशिश की कि आपका टाइम वेस्ट ना हो। आपको मैंने सभी जो आपके यूनिट्स हैं उनकी Derivations जो है व्हाट्सएप ग्रुप एंड Telegram पे भेज दी थी सहरी के टाइम ही। आपको मैंने रिवीजन नोट्स ही प्रोवाइड कर दिए थे व्हाट्सएप ग्रुप पे, मैंने फार्मूलाज वगैरह भी आपको प्रोवाइड किए थे, मैंने आपको मैप बेस्ड क्वेश्चन भी प्रोवाइड किए थे ताकि हर यूनिट्स की, जैसे कि ऑप्टिक्स का कुछ मैप बना हुआ है वहाँ से आप थोड़ा बहुत अंडरस्टैंड करके पूरा यहाँ पर टॉपिक बना सकते हो, वो सभी मैंने आपको प्रोवाइड किए थे ताकि आप अच्छे तरीके से अपना पेपर जो है वो कर सको। एग्जाम पास करना कोई मुश्किल बात नहीं होती है, बस उसके लिए कुछ ट्रिक्स और टिप्स की ज़रूरत होती है। तो अच्छे तरीके से इंशाल्लाह सबका पेपर ठीक हो जाएगा। और एक रिक्वेस्ट आप सभी स्टूडेंट्स को, देखो आईपीएल स्टार्ट हो गया है, आपके एग्जाम चल रहे हैं और रमज़ान चल रहा है, फोकस करो अपनी स्टडी पे और अपनी इबादत पे। इन चीज़ों को फ़िलहाल के तौर पे छोड़ दो, जब एग्ज़ाम खत्म हो जाएगा तब थोड़ा बहुत देख लेना। एंड सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, जब आईपीएल चला, जैसा कि ड्रीम इलेवन हो गया, बाकी जो भी ऐप्स हो गए, इनको भी दफ़ा करो। वैसे भी इस्लाम में हराम है, इनसे आपका सिर्फ पैसा वेस्ट होगा और कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला। अपनी जो स्टडी है उस पर फोकस करो।